आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रदेश में कोरोना वैक्सीनेशन का मॉकअप राउंड आज से शुरू हो गया है। राज्य के 1100 केंद्रों पर टीकाकरण से छूटे स्वास्थ्यकर्मियों को टीका लगाया जा रहा है। ये मॉकअप राउंड तीन दिन चलेगा, जिसमें एक लाख बारह हजार स्वास्थ्यकर्मियों को टीका लगाया जाएगा। सभी को एसएमएस भेज दिया गया है। राज्य टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर संतोष शुक्ला ने बताया है कि प्रदेश में प्रथम चरण में टीकाकरण के लिए चार लाख सत्रह हजार कर्मचारियों को चिन्हित किया गया था। इनमें तिहत्तर फीसदी को टीका लगाया जा चुका है। टीकाकरण से छूटे स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए आज से मॉकअप राउंड शुरू किया गया है। इस राउंड में एक लाख बारह हजार स्वास्थ्यकर्मियों को टीका लगाने का लक्ष्य तय किया गया है। इस दौरान जो स्वास्थ्यकर्ता टीका नहीं लगवा पाएंगे, उन्हें बाद में मौका नहीं दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि छह फरवरी से प्रदेश में कोरोना वैक्सीनेशन का दूसरा चरण शुरू होगा। सरकार ने कहा है कि शहरी जल जीवन मिशन को इस तरह से तैयार किया गया है ताकि निर्धारित चार हजार तीन सौ अठहत्तर शहरों में सभी घरों में नल के जरिए जलापूर्ति सुनिश्चित की जा सके। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने कहा है कि शहरों के घरों में दो करोड़ अड़सठ लाख नल लगे हुए हैं, जिन्हें इस मिशन के तहत जलापूर्ति मुहैया कराने का प्रस्ताव है। ये मिशन जलाशयों को पुनर्जीवित करने, जल संरक्षण और गंदे पानी को साफ करके फिर से इस्तेमाल करने की प्रक्रियाओं से शहरों में जल संतुलन की योजना पर केंद्रित होगा। इसके जरिए पानी को बचाकर उसके समुचित इस्तेमाल को बढ़ावा दिया जाएगा। प्रदेश में जल्द ही पवन ऊर्जा संयंत्र स्थलों पर सोलर ऊर्जा पैनल्स भी लगाए जाएंगे। इससे दिन में सौर ऊर्जा और रात में पवन ऊर्जा मिलेगी। नवीन और नवकरणीय ऊर्जा मंत्री हरदीप सिंह डंग ने ये बात नवकरणीय ऊर्जा नीति के प्रारूप की समीक्षा में कही। देश में इस साल सबसे अधिक सोलर पार्क प्रदेश के लिए स्वीकृत हुए हैं। देश में इस वर्ष स्वीकृत 18,000 मेगावाट के सोलर पार्कों में से 5,000 मेगावाट के सोलर पार्क अकेले मध्यप्रदेश के लिए स्वीकृत हुए हैं। इनमें 1500 मेगावाट का आगर शाजापुर नीमच सोलर पार्क, 600 वाट का ओमकारेश्वर फ्लोटिंग सोलर पार्क, 950 मेगावाट का छतरपुर सोलर पार्क और 1400 मेगावाट का मुरैना सोलर पार्क शामिल है। ये सभी पार्क 2022-23 में पूरे हो जाएंगे। वहीं रीवा, छतरपुर, मुरैना, सागर और रतलाम सोलर पार्क के लिए जमीन चिन्हित की गई है। नईदिल्ली में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करने वाले एनसीसी कैडेट्स को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल पुरस्कृत करेंगे। समारोह में एनसीसी के मेजर जनरल संजय शर्मा, अपर महानिदेशक एनसीसी मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ सहित अन्य अधिकारी मौजूद रहेंगे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री चौहान एनसीसी की पत्रिका का विमोचन भी करेंगे।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना जिले की गौरी अर्जरिया को जिले में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। गौरी ने 26 जनवरी 2021 को उत्तराखंड के केदार कांठा पर्वत पर अंतर्राष्ट्रीय एडवेंचर ग्रुप के सदस्यों के साथ मिलकर माइनस बीस डिग्री तापमान में भी 12,500 की ऊंचाई पर तिरंगा फहराते हुए राष्ट्रगान गाया था। टीकमगढ़ जिले को वर्ष 2019-20 के लिए सशस्त्र सेना झंडा दिवस के लक्ष्य को हासिल करने के लिए राज्यपाल द्वारा सम्मानित किया गया है। गुना में जिला स्तरीय जनसुनवाई कार्यक्रम में कलेक्टर ने 80 आवेदकों की समस्याओं का समुचित निराकरण कराया। नगरीय प्रशासन आयुक्त निकुंज श्रीवास्तव ने आज ग्वालियर में डोर टू डोर कचरा संग्रहण सहित सफाई व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया। शहडोल संभागीय मुख्यालय पर जल्द ही पासपोर्ट कार्यालय शुरू होगा। इसके लिए कलेक्ट्रेट परिसर में जगह का चयन कर लिया गया है। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।